वेल्कम पोटेक्ट औरुखेज और आज की देट में शुरू करते एक नए सवाल से कल मेरे आप लोग इसे सवाल पूछा था और वह सवाल पूछके मैं आज तक पश्टा रहा हूँ मुझे लगाता है कि समसंग गैलक्सी नोटेट और प्रैस्ट हो चुका है लेकिन आज आप मुझे इसे ज्यादा आपको बताना नहीं है अपने अगर मेरा रोष्ट वाला वीडियो नहीं देगा तो जाके आप देख सकते हैं आज का सवाल यह है स्ट्रेट फॉरवड क्या आप आइफोन एक्स या जो भी आइफोन 10 जो भी आप बोलेगा आप उससे खुश है नहीं है आप अपना वैलिट रिचन देखे मुझे कमेंट करके बता लिजेगा बेस्ट कमेंट को में पिन करूंगा बहुत बश्शुक्रिया सारी तिन अजर से लाइक अभी हमारे उपर जा रहे है पांच यार लैक्स आज को भी टार्केट रखते हैं और आज की टेक्निक अजरी शुरू करते है तो पहले कबर की बात करते हैं आप लोगों बता रहते हैं कि इंटेक्स ने अपना एक एक वी यार प्लस करके स्मार्टफोन जो इंडेक लांच कर दिया और यह जो स्मार्टफोन इसकी हारे निपिचर ही कि आप पूसकर ने वी आर इनेबल फीचर म बेटरी मिलती है आपको यहां पर 1.25 गिगार्स का कोड को और अन्नोन मीडिया टेक का प्रॉसर मिलता है इंटेक्स में बात होती निए देख लेगे क्या अगरने की तरफ से कबर कारबन गाने की ज़रूरत नहीं पड़ी कारबन ठीक है तो कारबन यहां पर अपनी स्मार् स्मार्ट गरांड करके एक ऐसा स्मार्ट फोन लांच किया है जिसके बारे में आप लोग को सुनना मेरे इसाब से बहुत ही बड़ा टॉर्चरस फील होगा यह जो स्मार्ट फोन इसकी प्राइजिंग रिविल्ड नहीं कि उनकी वेबसेट पर लिश्टेट है बस वही बात खतब हो जाती है और इनकी प्राइजिंग मुझे पचाए कि 5000 रुपी के उपर जाने वाली है तो यह स्मार्ट नहीं है बलकि यह हिंदी में बुद्दू को इंग्लीश में बुद्दू को क्या बलते हैं डम हां डम है तो इन फोकुस के तरफ से खपर आ दिये और मेरे बा इसे प्रॉट फॉन्स यार बहुत ही अच्छे थे जी हाँ अच्छे थे क्योंकि यहां पर जो नैफ फॉर वह आपको को ओड केमरा के साथ में मिलता है या क्या बात है आपको डूल रेर फिसिंग डैमरा और डूल सेल्फी जो रेर फिसंग केमरा आपको 13 प्लस 8 का मिलता ह आपको 3000 इमिच की बैटरी मिलती है, 4GB RAM, 64GB की स्टोरेज, 5.2 इंच के आपको HD वाली डिस्पेय मिलती है प्रोसेर की बात करें तो MT6750N वाला प्रोसेर मिलता है अब बात करते हैं Infocus Turbo 5 के तो आपको यहाँ पे 9000 रुपीस की प्रैस रखेंगे इसके अंदर आपको dual real camera मिलता है लेकिन आपको single facing और front facing camera मिलता है 5 megapixel का आपको rear facing 13 plus 5 का मिलता है आपको 5.5 inch की HD की डिस्पेय मिलती है आपको 3GB RAM, 12B storage और 4850 image की battery मिलती है इसके अंदर आपको MT6750 का प्रोसर मिलता है इसलिए मैंने कहा था कि यह phone अच्छा हो सकता था अब बात करते हैं कि ऐसे smartphone की जिस smartphone की हमें जो इंडिया में बहुत जरूरत है यहाँ पर sharp across करके एक ऐसी company है जो Japan के अंदर अपने काफी सारे smartphones launch करती है जो हमें bezel-less display देती है अब यहाँ पर उनका एक sharp across S2 करके एक smartphone ने जो बता करे है कि इंडिया के अंदर यह smartphone बहुत जल्दी launch हो सकता है यहाँ पर यह smartphone ने यह 2 variant में launch की गेते एक Snapdragon 630 और एक 660 थो 24,000 पीस की price थी और यहाँ पर 28,000 पीस की price थी 4GB, 64GB और 6GB, 108GB आपको यहाँ पर dual rear cameras मिलते हैं और यहाँ पर आपको देखें कि जैसी कुछ images कुछ इस तरिके का आपको यह smartphone मिलता है अब यह smartphone ने बहुत जल्दी इंडिया में launch होगा और उमीद करते है कि इसके pricing कुछ वही रखे 20-25,000 के आसपास तो मेरे सब अच्छा होगा ऐसे smartphone के हम उमीद करते हैं कि इंडिया में launch हो और ऐसे smartphone के हम उमीद करते हैं जैसी microwave ने किया इंफिनिटी से दूसरी company भी कुछ ऐसी अगर इंडिन company देती है तो मेरे सब से बहुत इच्छी बात है तो WhatsApp के तरफ से ख़बर आ रही है और बता है कि WhatsApp का delete feature बहुत जल्दी जो हमें देखने को मिलने माला है हाला कि previously WhatsApp recall करकी feature था अगर आप किसी को भी unnecessary text भेट देते या आप पश्टा रहे कि हमने गलती से भेट दला और वो person के पास अगर वो चला जाता है या double tick भी हो जाता है अगर single tick ने double tick भी हो जाता है तो वो message को आप directly जो वो delete कर सकते है जब वो person open करके देख लेगा scene होता है तो वो जब आप delete कर लेते तो वो हाँ पे दिखा देगा this message has been deleted यानि कि वो message उसको मिलेगा ही नहीं तो ये WhatsApp delete feature WA beta के जरीए जो वो एक beta mode में देखा गया है बहुत जल्दी हमें Android users में देखने को मिलेगा और बहुत ही जाता useful feature है काफी लोगों के घर जो वो बच जाएगे तो Vodafone की तरफ से ख़बर आ डिये है यहाँ पे Vodafone ने अपना international pack यहाँ पे जो वो launch कर दिये है अगर आप India से बाहर, Europe में कहीं पे भी जाते है प्रिविस लिए यहाँ यूए यूए से वगिरा में में सिंगापुर वगिरा में जाते तो यह pack आपको मिलता था करते हैं आप करते हैं यहां पर अब यहां पर सब्सक्राइब कर रहा है और हम लोगों को इंडिया के नदर 5G नेट्वक जो देने वाला है अब वोलकूम के साथ में फिर जियो की भी बाते आ रही थी लेकिन अब यहां पर हो सकता है एटल सबसे पहली यह चीज लेका है क्योंकि एटल बहुत मेहनत कर रहा है और हम सभी लोगों को 5G टेक्नोलोजी यहां पर देने वाला है अच्छी बात है कि यह सर्विस लेकर आ रहा है तो Nokia 6 का स्मार्टफोन अगर आपको पर्चेस करना है अगर आपने कोशिश किया रहेगा आज तो अगर आप प्रचेस नहीं कर पाया तो आप यहां पर सब्टेंबर 20 को फिर जाकि जो एमेजन के पर जो सेल जाएगा आप वहां पर जाकि यह स्मार्टफोन को पर्चेस कर स के अंदर बहुत फरक है लेकिन जो क्वालिटी फीचर्स दे रहा हूं मेरा इसलिए यह इसमें यह मेंचेंड किया क्योंकि मुझे लगा था कि बोलना जरूरी है तो वावी की तरफ से खबर आ रही है और हुआ इंडिया के अंपने तीन स्मार्टफोन कर दिया है और यह र सारी फीचर्स देता है काफी अच्छा है प्रीमियम बिल्ड है डश वाटर पूफ अक्रा सब कुछ मिलता है लेकिन प्राइस की बात करें तो 25,000 रुपे से स्टार्ट होती स्टार्ट नी स्टार्ट होती है और 30,000 रुपे तक जाती है 30,000 रुपे का 4G वाच लेके 30,000 तो यह भी वाच जो उसने दिया है 30,000 में कौन लेंगा भाई पागल हो गया कि गूगल की तरफ से खबर आड़ी और बता देरें कि गूगल यहां पर अपने दो नए फीचर जो अपने गूगल ट्रांसलेट अप में लेक्या रहा है यहां पर अगर आप गूगल के अप्ल आप उसके लेंग्विज में वो टेक्ट कर सकते आपको इंग्लिश में कुछ बूचा है आप करेंगे उसने कुछ कहा फिर आप करेंगे वह आपको ट्रांसलेट करके दे देगा यह बहुत ही यूसफल फीचर है आप जाकि गूगल ट्रांसलेट को अप्लेट करिए और यह बूल जाता हूँ